हेलो गाइस तो स्वागत है आप सभी का आपके यूट्यूब चैनल पर, जिसका नाम है Ankit Singh. और जैसे कि आप सभी को पता है, मेरा भी नाम अंकित है। गाइस, जब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो यार। और अगर आप MCA CET 2020 के स्टूडेंट हो तो आपको बता दूँ यार कि जैसे कि यार आपकी कल जो है प्रोविजनल अलॉटमेंट होने वाली थी यार, मैं बता दे रहा हूँ प्रोविजनल अलॉटमेंट यार ऐसा मतलब सी टी सेल ऐसा कैसे कर सकती है मेरे को समझ में नहीं आ रहा है। यानी कि आ, आप डेट देते हो थर्ड ऑफ दिसंबर, उसके बाद आप पूरा थर्ड ऑफ दिसंबर अलॉटमेंट देते ही नहीं हो, उसके बाद रात को 11 बजे आप कट ऑफ लिस्ट दे देते हो, और कट ऑफ लिस्ट के बाद मैं बता रहा हूँ ऐसा मतलब रात को ग्यारह बज के मैंने चेक किया है, ग्यारह बज के ट्वेंटी सेवन मिनट पे मैंने फिर कुछ स्टूडेंट के लिए बताया, कुछ स्टूडेंट जो मेरे साथ जुड़े हुए हैं मैंने उनको बताया कि कट ऑफ लिस्ट जो है वो आ गई है, तो पर तो भी वो कह रहे थे कि मैं ये नहीं देख पा रहा हूँ, अलॉटमेंट नहीं देख पा रहा हूँ, सिर्फ कट ऑफ लिस्ट आई है। तो मैंने उनको कहा कि आप एक बार कैंडिडेट लॉगिन पे जाके देखो, पर ऐसा होगा नहीं। अगर अलॉटमेंट होगी तो अलॉटमेंट आपको यहाँ पर ऑनलाइन सिस्टम में एक बार ज़रूर दिखेगी कि अलॉटमेंट हो चुकी है, उसका एक, एक वो ज़रूर होगा नया लिंक, पर वो था ही नहीं, तो पता नहीं क्या हो रहा है सी टी सेल के साथ। तो देख सकते हो आप यहाँ पर कि cut off list for all India CAP round one admission तो हो चुकी, कट ऑफ लिस्ट आ चुकी है, और cut off list for Maharashtra, Maharashtra के लिए और ऑल इंडिया कैंडिडेट दोनों के लिए कट ऑफ आ चुकी है कैप राउंड वन की, यानी कि अलॉटमेंट एक तरीके से हो चुकी है, बस आप नहीं देख पा रहे हो। तो अब क्या मालूम कब वो आप देख पाओगे, शायद आज आप ज़रूर देख पाओ यार, जब भी आप देख पाओगे यार मैं आपको बता दूंगा। और अगर आप देख पा रहे हो कहीं से तो मेरे को एक बार वो भी बताना, ठीक है। बाकी आ, कोई भी डाउट होगा तो पूछ लेना, और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। और अब आपको क्या करना है अगला स्टेप यार वो भी मैं बताऊंगा। जैसे कि मैं इंपॉर्टेंट डेट्स के सेक्शन में चल लेता हूँ यार, इंपॉर्टेंट डेट्स के सेक्शन में आपको दिखा दूँ, अगला आपका जो आता है वो आता है मतलब आपको क्या करना है। एक बार आपको कॉलेज मिल जाता है तो आपको क्या करना है, पर अभी आपको कॉलेज मिला ही नहीं है तो मैं अभी क्या बताऊँ, तो भी जैसे ही आपको मिल जाएगा मैं एक वीडियो ज़रूर बना दूंगा कि अब आपको क्या करना है, ठीक है। तो बस वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है। वीडियो एंड करता हूँ, थैंक यू.